नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का सबसे ज्यादा देखे जाने वाला कार्यक्रम aar paar News18 India पर। चुनाव खत्म हो गए हैं, नतीजे आ गए हैं, मोदी सरकार का तीसरा टर्म भी शुरू हो गया है, लेकिन सियासत में तनाव लगातार जारी है। नया इतिहास लिखते हुए पहली बार ओडिशा में भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकार बन गई है। आंध्र प्रदेश में भी चंद्रबाबू नायडू और पवन कल्याण की अगुवाई वाली सरकार तैयार हो चुकी है, यानी एनडीए सरकार बन गई है। लेकिन विपक्ष कह रहा है कि शपथ ग्रहण से nitish kumar गायब क्यों है, यानी एनडीए में ऑल is not well वाला नैरेटिव बनाने का एक बार फिर भरपूर प्रयास है। संविधान से लेकर मंत्रियों को मिले विभाग तक हर मुद्दे पर जोरदार विपक्षी तनाव जारी है। लेकिन इसी बीच एनडीए के दो बड़े सहयोगी जनता दल और जनता दल यूनाइटेड और shivsena ने चुनाव में 400 प्लस वाले टारगेट पर सवाल उठा दिया है। कहा जा रहा है कि टारगेट के चलते विपक्ष को भ्रम फैलाने का एक बड़ा मौका मिल गया, जिससे चुनाव में एनडीए को नुकसान हुआ, उम्मीद के मुताबिक सीटें नहीं आई। तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल बहस। खत्म हुआ चुनाव, लेकिन सियासी तनाव है जारी, क्योंकि बार-बार विपक्ष एक और नैरेटिव बना रहा है, क्या अयोध्या हार गई है भारतीय जनता पार्टी, अब बीजेपी के पास कुछ बचा ही नहीं है, यह भी नैरेटिव फैलाया जा रहा है।
The people of India also told them that the Constitution is our voice. Do not touch the Constitution.
Chandrababu Naidu అనే నేను.
आंध्र प्रदेश में एनडीए सरकार, ओडिशा में बीजेपी सरकार, ये दो तस्वीरें देश भर में एनडीए की बढ़ती ताकत की गवाही दे रही हैं। आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू की अगुवाई में एनडीए सरकार ने सत्ता संभाल ली, तो ओडिशा में पहली बार बीजेपी का मुख्यमंत्री बना है। लेकिन शपथ ग्रहण में nitish kumar के नहीं जाने पर विपक्ष को तंज कसने का मौका मिल गया।
नीतीश जी जब जब नाराज होते हैं तब तब वो कार्यक्रमों में किसी न किसी बहाने नहीं जाते हैं।
इस बीच महाराष्ट्र के सीएम eknath shinde और jdu के kctyagi के बयान पर भी सियासत गर्मा गई है।
संविधान बदलेंगे, ये होगा, रिजर्वेशन जाएगा, फलाना होगा, कुछ, कुछ भी नहीं होने वाला था। लेकिन 400 पार वाला आंकड़ा जो है उसके वजह से लोगों के दिमाग में ऐसी बात हो गई कि ये सब आगे जाके कुछ गड़बड़ होगी।
400 पार की जो हमारी खबर थी उसको लेकर के विपक्षी दलों ने उसे संविधान परिवर्तन से जोड़ करके चुनाव में उसका दुरुपयोग किया।
उधर बनारस सीट को लेकर राहुल गांधी के नए दावे पर जोरदार वार पलटवार हो रहा है।
और बहन से कह रहा हूं, अगर ये लड़ जाती वाराणसी में तो आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री दो तीन लाख वोटों से वाराणसी का चुनाव हार जाते।
कि प्रियंका गांधी होती, राहुल गांधी होते, अखिलेश यादव होते, यहाँ तक कि डिम्पल यादव भी होती, तो वो ये प्रधानमंत्री को हरा देती।
तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
और अब वक्त है aar paar के सुप्रसिद्ध विश्लेषण का। चुनाव के बाद सियासी तनाव वाला विश्लेषण, क्या हुआ है और विपक्ष क्या कह रहा है। एनडीए ने केंद्र में जीत की हैट्रिक लगाई है, मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने हैं। विपक्ष ने क्या कहा, 400 प्लस सीटें लाने में फेल रहा सत्ताधारी गठबंधन। यानी इनका नैरेटिव ये है कि 400 प्लस नहीं आया, लेकिन सरकार तो एनडीए की बनी, बीजेपी की बनी। इकहत्तर मंत्रियों के साथ मोदी 3.0 की शुरुआत हुई, बीजेपी के साथी दलों को झुंझुना थमाया, यह विपक्ष ने कहा। क्या हुआ, पीएम को काशी ने तीसरी बार अपना सांसद चुना। विपक्ष ने क्या कहा, राहुल बोले प्रियंका लड़ती तो मोदी 2 से 3 लाख वोट से हारते चुनाव। लेकिन मेरा मानना है कि अगर प्रियंका गांधी वाड्रा चुनाव लड़ती तो मोदी शायद अपने मार्जिन से, जिस मार्जिन से अभी जीते हैं 1,56,000, उससे भी ज्यादा मतों से जीत जाते, क्योंकि यह चुनाव उठ जाता। बढ़ता हूं मैं आगे। ओडिशा में बीजेपी और आंध्र प्रदेश में एनडीए सरकार क्या हुआ है यह हमारे सामने है। शपथ ग्रहण में नीतीश का ना पहुंचने पर उलझ रहा है विपक्ष और उलझा रहा है विपक्ष। विपक्ष ये गेम खेल रहा है। pm modi ने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या हुआ, प्रधानमंत्री मोदी ने हर मौके पर संविधान को सबसे ऊपर लगा। प्राइम मिनिस्टर की जो सोशल मीडिया पे डिस्प्ले पिक्चर भी है, जो उनकी तस्वीर है, उसमें भी संविधान सबसे ऊपर है। यह तस्वीर में आपको दिखाई भी दे रहा है। लेकिन विपक्ष ने क्या कहा, विपक्ष ने भ्रम फैलाया, झूठ फैलाया कि बीजेपी संविधान बदल देगी। यह निराधार बात थी, यानी कोई संविधान बदलने की बात नहीं थी, लेकिन इसको फैलाया गया। बीजेपी के भी कुछ नेताओं से गलती हुई, जो प्रत्याशी थे वो आओ ताओ में कुछ ऐसे बयान दे गए जिसका बीजेपी को खामियाजा हुआ। लेकिन बड़ा सवाल क्या है, बड़ा प्रश्न आज का यह है कि क्या सरकार विपक्ष का तालमेल मोदी 3.0 में बिगड़ा ही रहेगा, जो बीते 10 साल में हमें बिगड़ा हुआ दिखा है। मेरे साथ बात करने के लिए डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी हैं, सत्यप्रकाश मिश्रा हैं, अजीज खान साहब हैं जो कि प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के, आनंद दुबे हैं shivsena उद्धव ठाकरे गुट के प्रवक्ता नेता। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। अजीज खान, चुनाव हो गया, भारतीय जनता पार्टी जीत गई, एनडीए की सरकार बन गई, मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए, लेकिन ये संविधान वाला नैरेटिव जिसका थोड़ा लाभ आपको हुआ उत्तर प्रदेश के अंदर, बिहार में उसका लाभ नहीं हुआ, उड़ीसा में उसका लाभ नहीं हुआ, महाराष्ट्र में थोड़ा लाभ हुआ, लेकिन वो संविधान वाला नैरेटिव आप क्यों चलाना चाहते हैं, कारण क्या है?
देख, देखिए अमीश भाई, ये संविधान का कोई नैरेटिव नहीं है और ना विपक्ष ने नैरेटिव चलाया, विपक्ष ने इनकी मंशा को उजागर कर दिया और उजागर करने से जनता जागरूक हो गई और संविधान को बचा लिया। ईमानदारी की बात यह है कि आप भी जानते हैं कि जिस तरह इनके नेताओं के मन में था, इनकी मंशा ठीक नहीं थी, उन्होंने अपने मुंह से भी कहा, बाकायदे स्पीच में इस बात को डाला कि हमें 400 पार करा दीजिए और हम संविधान को बदलना चाहते हैं, बदल देंगे, आरक्षण को खत्म कर देंगे। तो हमने, हमारे विपक्ष ने कोई नैरेटिव नहीं सेट किया, बल्कि इनकी, इनकी मंशा को उजागर किया। एक बात अमीश भाई, दूसरी बात आपको बता दूं कि जिस तरह देश में बीजेपी ने माहौल खड़ा करने की कोशिश की, नफरत की राजनीति करने का प्रयास किया, इस देश की जनता ने नफरत की ना, जो राजनीति रही, उसको कहीं ना कहीं उसको नकार दिया।
नहीं, पर, पर अच्छा, मतलब आप कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के लोगों को नफरत की राजनीति पसंद नहीं है। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, देखिए ये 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 तो उत्तर प्रदेश के लोगों को नफरत की राजनीति पसंद नहीं है, लेकिन बिहार को पसंद है, महाराष्ट्र के लोगों को पसंद नहीं है, लेकिन मध्य प्रदेश के लोगों को पसंद है।
जनता ने कहा कि मुझे विकास की राजनीति चाहिए, मुझे नफरत की राजनीति नहीं चाहिए। और वो जीता जागता प्रमाण है कि काशी जैसी जगह पे आपने देखा, काशी और आसपास की सीटों में भी किस तरह सेंध लगाया, किस तरह।
तो ऐसे तो नहीं होता ना। और राजस्थान में फिफ्टी फिफ्टी है, राजस्थान में सिक्सटी फोर्टी है, चालीस परसेंट जीते आप जीते, साठ परसेंट बीजेपी जीती। ऐसा नहीं होता जी, ऐसा नहीं होता। जहां आप, जहां आपका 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 कार्ड चला वो आपको मुबारक, जहां वो जीते वो उनको मुबारक। पॉइंट ये है कि मतलब चित भी मेरी पट भी मेरी वाली बात हो जाती है ये तो। मेरे साथ यहां पर सत्यप्रकाश मिश्रा है। सत्यप्रकाश मिश्रा, ये संविधान बदलने वाला नैरेटिव एनडीए को 400 पार नहीं लेके गया, लेकिन अब उसको दोबारा बोला जा रहा है। ये भ्रम है, झूठ है, इसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई बार मेरे इंटरव्यू में भी उन्होंने खंडन कर चुके हैं, लेकिन क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, <clears throat> सारा विपक्ष जानता है कि संविधान कोई इस देश का बदल नहीं सकता। उसमें संशोधन 106 बार हो चुका है, जिसको सबसे ज्यादा संशोधन संशोधन कांग्रेस पार्टी ने किया। पहला संशोधन तो जवाहरलाल नेहरू के समय आया, उसको नौवीं अनुसूची में डाला। और राजीव गांधी का एक बहुत प्रसिद्ध भाषण है जिसमें वो कह रहे जरूरत पड़ेगा तो संविधान बदल देंगे। तो विपक्ष इस पर क्यों नहीं पूछता कांग्रेस से? 400 पार के नारे के खिलाफ विपक्ष ने जरूर ये सिगुफा उड़ाया कि अगर इनको 400 मिल गया तो शायद ये संविधान बदल देंगे, जबकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्पष्ट रूप में भाषण में कहा कि बाबा साहब भी आए अगर आज तो वो भी पूरा संविधान नहीं बदल सकते।
जी जी,
विपक्ष ने भ्रम लगातार इसलिए फैलाया क्योंकि सच्चाई ये विपक्ष को पता था कि ये सरकार बनने वाली है और ये सरकार 400 के पार भी जाने वाली है।
जी, पर 400 पार आपको रोक रोक दिया, लेकिन मैं रुक करता हूं।
तो इस चीज, उस भ्रम पूरे पूरे
देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एनडीए की केंद्र में जीत हुई तो आनंद दुबे कहा गया कि देखिए हैट्रिक तो लग रही है, लेकिन देखिए बीजेपी के पास नंबर नहीं है, तीसरी बार कोई सरकार बन रही है, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
ये बंद कर दीजिए, ये सुनिए, इसको बंद करिए।
मंत्रियों ने शपथ ली तो कहा गया विपक्ष को झुंझुना फैला दिया गया है। अब अब एक नैरेटिव फैलाया जा रहा है कि अगर प्रियंका गांधी वाड्रा लड़ती वाराणसी से तो मोदी चुनाव हार जाते। आम आदमी पार्टी तो और आगे बढ़ गई, वो तो कह रही है कह रही है कि डिंपल यादव और अखिलेश यादव भी लड़ते तो भी चुनाव हार जाते। और इस समय बीजेपी की सरकार बन गई वहां पर, और तमिलनाडु और टीडीपी की सरकार बन गई आंध्र के अंदर, वहां नैरेटिव फैलाया जा रहा है नीतीश बाबू नहीं पहुंचे।
अमित जी नमस्ते, मैं जवाब दूं?
जी दुबे साहब,
अमित जी ऐसा है कि वाराणसी में अजय राय जी ने जो चुनाव लड़ा है, अब अजय राय जी और मोदी जी में तो कोई तुलना तो नहीं की जा सकती। मोदी साहब तो बहुत बड़े नेता हैं, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री हैं। अजय राय जी तो केवल एक विधायक रहे हैं, वो भी बहुत साल पहले। तो अगर अजय राय जी ने इतना ज्यादा वोट लिया कि मोदी जी को डेढ़ लाख जीतते जीतते पसीना निकल गया, तो स्वाभाविक सी बात है अगर कोई बड़ा चेहरा, जो अजय राय से भी बड़ा चेहरा होता, अगर वो लड़ता तो हो सकता है दस पांच हजार वोट से मोदी जी हार जाते। तो इसमें तो कोई गलत बात नहीं है। दूसरी बात, अगर नीतीश बाबू शपथ ग्रहण में नहीं पहुंचे हैं आंध्र प्रदेश, तो जरूर बातें होंगी कि भाई एक मुख्यमंत्री हैं, एक मुख्यमंत्री के खुशहाली सभागृह में नहीं जा रहे।
क्या लगता है आपको नीतीश बाबू क्यों नहीं गए? आपको क्यों लगता है नीतीश बाबू क्यों नहीं पहुंचे?
मैं वही कह रहा हूं, हो सकता है हो सकता है कि वो अभी नई नई सरकार में आए हैं, नहीं उनको समझ में आ रहा होगा, विचार बना रहे होंगे।
अच्छा,
कई बार पहले भी वो पाला बदल चुके हैं। हो सकता है उनके मन में हो कि भाई जिस प्रकार केंद्रीय मंत्रिमंडल में हमारे लोगों को कैबिनेट मंत्री भी नहीं बनाया गया, तो हो सकता है कि इधर उधर भी हो सकते, कुछ भी हो सकता है अमित भाई राजनीति में। लेकिन जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत से दूर रही है, कहीं ना कहीं जनता ने उनको,
तो मतलब इधर उधर जो आप कह रहे हैं वो इधर बीजेपी के साथ नहीं है, उधर आपके साथ आ सकते हैं।
अरे क्यों, राजनीति तो संभावनाओं का खेल है अमित भाई, आप तो इतने वरिष्ठ पत्रकार हैं, किस पल क्या घटना घटेगी, वही बस वो पहले भी कई बार पारा बदल चुके हैं।
तो बिल्कुल, अरे कौन इंकार कैसे कर सकता है? और नीतीश जी के बारे में तो कोई नहीं इंकार कर सकता।
तो हमारा ये कहना है कि जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने यह बात पहुंचाई थी जनता तक कि अगर हमें 400 पार दे देंगे तो हम संविधान बदल देंगे, चाहे अनंत हेगड़े हों, चाहे लल्लू सिंह हो, ये तो सब बीजेपी के नेता हैं, ये तो कोई विपक्ष का नेता नहीं है। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी इस बात को नहीं पहुंचा पाई जनता तक कि अगर हम 400 जीतेंगे तो हम संविधान नहीं बदलेंगे, उसका खामियाजा उनको उठाना पड़ा।
ठीक है, मैं मैं सुधांशु त्रिवेदी से जवाब लेता हूं।
क्योंकि जो पिछड़ा समाज है, जो दलित समाज है, वंचित समाज है, वो कहीं ना कहीं।
Anand Dubey, you made your point. Anand Dubey, जी जी दुबे दुबे जी, अब अब सुधांशु त्रिवेदी जी को समय दे दीजिए, बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता भी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं। सुधांशु त्रिवेदी, खेल बिगड़ रहा है या बिगाड़ा जा रहा है? नीतीश जी क्यों नहीं पहुंचे आज शपथ ग्रहण के अंदर? सवाल है ये बहुत बड़ा।
देखिए, nitish kumar जी भारतीय जनता पार्टी के साथ बहुत लंबे समय तक रहे और अगर आप बहुत टेक्निकली पूछें तो यहाँ jdu के प्रवक्ता महोदय हैं, वो बेहतर बता सकते हैं। बहुत से कारण हो सकते हैं जिस कारण से कोई मुख्यमंत्री वहाँ पहुँचे हों अथवा न पहुँचे हों, क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री नहीं हैं, एनडीए के मुख्यमंत्री हैं, कोई उनकी व्यक्तिगत व्यस्तता हो सकती। मगर जो लोग बहुत ज़्यादा इसमें देखने का प्रयास कर रहे हैं वो पहले ये तो बता दें कि इंडी गठबंधन का पहला बिखराव तो चार दिन पहले हो गया, जब आम आदमी पार्टी ने कहा कि दिल्ली में गठबंधन खत्म, कांग्रेस के साथ केवल लोकसभा के लिए था। मतलब जो दिख गया उस पर तो जवाब नहीं है, जो खोल के उन्होंने कह दिया कि अब ये गठबंधन खत्म, उस पर जवाब नहीं है। और 232 में 50 सीटें एक दूसरे के खिलाफ लड़के आए, उस पर जवाब नहीं है। और अभी राहुल गांधी जी का एक बड़ा चर्चित बयान आ रहा है कि प्रियंका गांधी वहां से लड़ती। जनाब मोदी जी तो छोड़िए, प्रियंका गांधी लड़ जाती तो राहुल गांधी की कुर्सी खतरे में पड़ जाती। वरना मैं पूछना चाहता हूं, अगर इतना विश्वास था तो राहुल गांधी दो सीटों से क्यों लड़े? एक सीट से प्रियंका गांधी को लड़ा देते रायबरेली से, नहीं तो अमेठी से लड़ा देते।
ये तो पॉइंट है। अजीज अजीज खान, अजीज, लेकिन लेकिन देखिए आम आदमी पार्टी तो कह रही है डिंपल यादव भी
और पॉइंट इसलिए है कि प्रियंका जी ने कहा था,
अमीश भाई, अमीश भाई पांच सेकेंड।
लड़ जाती, अखिलेश यादव भी लड़ जाते। ओके, अजीज अजीज खान कुछ कहना चाहते हैं, आनंद दुबे भी कुछ कहना चाहते हैं।
हाँ मैं उसी उसी पे आ रहा हूं, उसी पे
Okay okay Aziz Khan first you 40 second.
मैं एक लाइन और बोल दूं, क्यों कहा आम आदमी पार्टी ने?
ओके, क्यों कहा डॉक्टर त्रिवेदी?
हाँ मैं बस संक्षेप में बोल देता हूं।
Make your point doctor Trivedi.
आ, देखिए, आम आदमी पार्टी ने इसलिए कहा है कि अजीज खान साहब चाहे जितना भी मुस्कुरा रहे हों, पर वो क्या गम छुपा रहे हैं। ये जो कांग्रेस पार्टी का राइज हुआ है ना, वो सबसे ज्यादा पेशानी पे बल समाजवादी पार्टी के लिए डालने वाला है, क्योंकि इनको जोड़ने वाला जो फैक्टर था यानी मुस्लिम फैक्टर, अब वही इनके लिए घबराहट पैदा कर रहा है, क्योंकि इन्होंने बड़े कारनामे करके जिसको अपने साथ किया था उसका पुराना आशिक दोबारा लौट रहा है। जैसे hindi फिल्मों होता था, जिसको समझ लिया कि वो खत्म हो गया था, उसकी तो उसका मरसिया पढ़ दिया गया था, वो आशिक दोबारा आ गया है। और कांग्रेस ने कहा है कि वो 403 विधानसभा सीटों में सब जगह अपनी विजय यात्रा निकालेगी। अब अजीज खान साहब बता दें, क्या कांग्रेस और सपा में गठबंधन होकर चुनाव लड़ेगा? हम तो हैं, हमने जिस जिस के साथ है, हमारा jdu के साथ विधानसभा में भी हम लड़ेंगे चुनाव, महाराष्ट्र में जो है विधानसभा में लड़ेंगे, और अगर है तो 403 में क्या है?
नहीं, ये है बीजेपी का गठबंधन अगर अगर विधानसभा में भी है तो लोकसभा में भी है। आम आदमी पार्टी पंजाब में उनका गठबंधन था, दिल्ली में नहीं था।
और आप
इंटरेस्टिंग है ये पॉइंट, लेकिन
और जरा ये 403 में एक लाइन सुनिए अजीज
जी
देखिए देखिए
खान साहब, 403 में कितनी महीन चीज आपको नजर आ रही, जरा इस पर प्रकाश डाल दीजिए।
ओके अजीज खान, अजीज खान,
देखिए अमीश भाई, सुधांशु जी को पता है कि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो धर्म की राजनीति करती है, हिंदू मुसलमान की राजनीति करती है। समाजवादी पार्टी हिंदू मुसलमान की राजनीति नहीं करती, और ना वो मुसलमान के साथ जुड़ने की बात करती है और ना हिंदू को तोड़ने की बात करती है।
बिल्कुल।
देखिए, ये नैरेटिव सिर्फ बीजेपी सेट कर रही है समाजवादी पार्टी के साथ। आज आप देख रहे हैं कि पूरे उत्तर प्रदेश में सर्व समाज ने किस तरह समाजवादी पार्टी को सर माथे लिया है, इसमें कोई दो राय नहीं।
मैं इसको करने दो ना, ये यूं कर दो, बहुत आपने ऐसे लगाया।
अब ये साहब कह रहे हैं मुसलमान और हिंदू, एक बात। दूसरी बात मैं बताना चाहूंगा कि देखिए, इनको ये पता है कि आने वाले 2027 में जो आंकड़ा दिख रहा है, जो भविष्य के कोख में है, वो बहुत स्पष्ट है कि समाजवादी पार्टी का एक बड़ा जनाधार आने जा रहा है और उस जनाधार को अब ये खत्म नहीं कर सकते, ये कितना भी तिकड़म लगाए।
भविष्य की कोख में, भविष्य की कोख में समाजवादी पार्टी का बड़ा जनाधार है।
सर
समाजवादी पार्टी धर्म की राजनीति नहीं करती, हिंदू मुसलमान की राजनीति नहीं करती। आपने बिल्कुल सही कहा कि आप हिंदू मुसलमान की राजनीति करते ही नहीं, आपको करने की आवश्यकता ही नहीं है हिंदू मुसलमान की राजनीति।
जी
आप MY की राजनीति करते हैं, आप पीडीए की राजनीति करते हैं और पीडीए हिंदू हिंदुत्व सब पे भारी पड़ा है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो अयोध्या जीत गए भैया आप, इसलिए पीडीए हिंदू हिंदुत्व पर भारी पड़ा है। आप बिल्कुल हिंदू मुसलमान की राजनीति करते ही नहीं है, आपको करने की आवश्यकता ही नहीं है आपको। एक तरफ तो डिवाइड है ही मामला, उसको फर्दर डिवाइड किया जाता है, दूसरी तरफ एकजुट है ही मामला, वहां वोट जिहाद का नारा आपके लोग लगा देते हैं, आपके नेता लगा देते हैं।
जी
कहानी खत्म, कहानी फिनिश, दी एंड। अजीज भाई, आप हिंदू मुसलमान की राजनीति करते ही नहीं, आप सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं आप।
देखिए देखिए अमीश भाई, अमी, अमीश भाई, अरे सुनिए ना अमीश भाई, मुझे दस दस सेकंड दे दें सर।
पंद्रह सेकंड दिए सर
देखिए, समाजवादी पार्टी समाजवाद में विश्वास, सर सुन लीजिए सर, समाजवादी पार्टी समाजवाद में विश्वास रखती है।
जी, बहुत ज्यादा।
जो शोषित दलित वंचित समाज है, हम उसकी उसकी राजनीति नहीं, उसको हक दिलाने की बात करते हैं। जहां उसके हक की बात होगी, जहां पीडीए के हक की बात होगी, जहां दलित वंचित शोषित समाज की बात होगी, समाजवादी पार्टी वहां खड़ी मिलेगी।
चलिए समाजवाद की बात कर लेते हैं। समाज, आप बिल्कुल समाजवाद की बात कर लेते हैं, बिल्कुल समाजवाद की बात कर लेते हैं, बिल्कुल समाजवाद की बात कर लेते हैं। बदायूं से सांसद कौन है?
आदित्य
आपको नहीं पता क्या सर?
नहीं, आपको पता है ना कौन है आपके सांसद है भाई? आदित्य यादव।
जी
सुपुत्र।
आजम आजम आजमगढ़ में सांसद कौन है?
अरे भाई आपको पता है जी।
आजमगढ़ से सांसद कौन है? धर्मेंद्र यादव। आगे आए बताइए और बताइए, मैनपुरी से कौन है?
जी
कन्नौज से कौन है? ये समाजवाद है आपको लग रहा है?
सर, पूरे उत्तर प्रदेश को क्यों नहीं ले ले रहे हैं?
नहीं नहीं, समाज, ये समाज, ये समाजवाद है आपकी राय, आपकी राय में।
अरे सर, पूरे उत्तर प्रदेश को ले लीजिए ना, एक लाइन से पूरी सूची पढ़ दीजिए ना सर।
नहीं अजीज, अजीज भाई, अजीज भाई, अजीज, अजीज खान, जहां आपकी बात सही है वहां सही है। समाजवाद की बात छोड़िए जी, समाजवाद की बात नहीं है ये। अगर लालू यादव की पार्टी बोले कि वो समाजवाद कर रही है और आप बोले आप समाजवाद कर रहे हैं, तो नहीं जी, ये समाजवाद नहीं है, नहीं है। आप चुनाव जीते हैं, आपको मुबारक। आप चुनाव जीते हैं, आपने बीजेपी को उत्तर प्रदेश में, आपने बीजेपी का रथ रोका है, यह आपकी काबिलियत है, यह आपकी काबिलियत है, इसकी मैं तारीफ करता हूं। लेकिन आप समाजवाद करते हैं, वो तर्क गलत हो जाएगा, वो तर्क गलत हो जाएगा, वो समाजवाद को आईने दिखाने के बराबर है। Sudhanshu Trivedi, make your point. Sudhanshu ji.
हाँ, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था, जो अजीज खान साहब ने हम पे आरोप लगाया कि हम हिंदू मुसलमान की राजनीति करते हैं, बिल्कुल हम हिंदू और मुसलमान दोनों की बात करते हैं। आप केवल मुसलमान की राजनीति करते हैं। आप सीएम बनने के लिए दो चीजों का यूज करते हैं, कास्ट एंड मुस्लिम। हिंदू तो आपका वजूद ही नहीं है, क्योंकि आपको पता है बीस फीसदी अपना है, अस्सी में टुकड़े करना है और उसमें आप सफल हो जाते हैं। तो इसलिए आपको लगता है, आपको पूर्ण विश्वास है कि केवल मुस्लिम मेरे साथ रहेगा और उसके साथ कोई ना कोई एक दो कास्ट जुड़ी रहेंगी और हमारा काम हो जाएगा। इसलिए हम आपकी बात को स्वीकार करते हैं कि हम हिंदू मुसलमान की राजनीति करते हैं, पर आप सिर्फ मुसलमान की राजनीति करते हैं और दूसरी तरफ सिर्फ जाति की राजनीति करते हैं। और जो इन्होंने कहा, आज तक बाकी वर्ग तो छोड़ दीजिए, आप पिछड़ों की बात करते हैं, पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक, ये बता दें कि पिछड़े दलित अल्पसंख्यक में से कितने लोगों को पिछले 35 साल से सत्ता में है समाजवादी पार्टी। 1990 में बनी थी, मुलायम सिंह जी जब पहली बार मुख्यमंत्री बने उन्नीस सौ नवासी के दिसंबर में, तब से आज तक पिछड़े दलित अल्पसंख्यक के कितने लोगों को, एक नाम बता दीजिए, इसको राष्ट्रीय अध्यक्ष सीएम बनाया हो, बाकी छोड़ दीजिए, पिछड़ों दलित और सवर्ण छोड़ दीजिए, पिछड़े भी छोड़ दीजिए, यादव जाति में बताइए अपने परिवार के अलावा किसी को बनाया हो। यानी परिवारवाद, समाजवाद परिवारवाद में सिमट कर आ जाता है। कहां लोहिया जी खड़े होते थे, कहां बड़े-बड़े नेता मधु लिमये खड़े होते थे जो ये कहते थे कि हम, हम लड़ेंगे और
ठीक है, अजीज खान, अजीज खान इसका जवाब।
देखिए देखिए अमीश भाई,
सबको हिस्सा दिलाएंगे। यहां कहते जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। यहां पर भैया अब तो साफ समझ में आ रहा किसकी कितनी संख्या भारी और किसने किसकी भांजी मारी। संख्या भारी दिखा के सबकी भांजी मार दी।
ओके, अजीज खान जवाब, अजीज खान जवाब, then Satyaprakash Mishra and Anand Dubey.
देखिए देखिए अमीश भाई, अमीश भाई लगातार, अमीश भाई लगातार समाजवादी पार्टी नारा लगाती रही, मांग करती रही, दस साल से मांग करती रही कि जातीय जनगणना करा करके जो दलित शोषित वंचित समाज है उसका उसका हक दो।
जी,
साहब ये हक की बात नहीं करते, ये परिवारवाद का आरोप लगा रहे हैं। इनके तमाम सांसद, अभी पूरी फेहरिस्त निकाल लीजिए, एमएलए जहां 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 से चुने गए हैं उनमें परिवारवाद की बात देखें तो पच्चीस फीसदी, पच्चीस फीसदी ऐसे लोग हैं जो परिवार से ग्रसित है, परिवार के लोग हैं।
एक ही परिवार से, एक ही परिवार से
ये उन पर, सर सुनिए, उन, अरे सर सुनिए ना, ये उस पर बात नहीं करेंगे, फेहरिस्त निकालिए उस पर बात नहीं करेंगे, ये दूसरों पर कटाक्ष करेंगे। देखिए कहने का मकसद यह है कि ये नैरेटिव सेट करने में माहिर हैं और जनता ने इस बार इस बात को जान लिया है कि नैरेटिव सेटअप नहीं चलेगा।
जी
देश की विकास की अगर बात करते हैं आप, तभी आप देश पर राज करेंगे।
जी बिल्कुल, ओके। परिवारवाद करते ही नहीं है ये लोग।
आप बहुत नैरेटिव सेट कर लिया, बहुत इवेंट मैनेज कर लिया आपने, बहुत परिवारवाद और तमाम गलत।
नहीं नहीं, ये ये कह रहे हैं कि हम परिवारवाद कर, परिवारवाद परिवारवाद हम करते ही नहीं है, ये सिर्फ आरोप है। ये तो समाजवाद कर रहे हैं, लालू जी समाजवाद कर रहे हैं, अजीज खान की आपकी पार्टी समाजवाद कर रही है।
मैं मानता हूं थोड़ा बहुत
वहां shivsena भी समाजवाद का में योगदान दे रही है।
amish devgan जी, ये देश इन पर हंसता है। अगर डिंपल यादव को, हाँ हंसता है कि अगर डिंपल यादव जी को ही लोकसभा भेजा जाए हमेशा, तो देश समझता है कि पत्नी को भेजा गया अखिलेश जी की, और मुख्यमंत्री सीधा अखिलेश यादव जी को मुलायम सिंह जी ने बना दिया।
हंसता है क्यों?
बाकी जितने लोग थे उस पार्टी में वो कोई काबिलियत नहीं थी उनमें, सिर्फ अखिलेश यादव में उनको काबिलियत दिखी और अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बन गए उत्तर प्रदेश के। बिल्कुल परिवारवाद अजीज खान जी को नहीं समझ आएगा।
पर देखिए अब, अब, अब पर उत्तर, उत्तराधिकारी तो होता है ना।
मैं चाहूंगा अजीज खान जी को अगर कल,
अच्छा एक बात बताइए, राजाओं में उत्तर, उत्तराधिकारी नहीं होता था?
हाँ होता था, राजा का बेटा ही राजा होता था, लेकिन प्रजातंत्र यही तो है, संविधान सम्मत लोकतंत्र यही तो है कि राजा का बेटा राजा नहीं होगा।
होता था ना?
राजा के बेटे को चुनाव लड़ने का अधिकार है, लेकिन उसको अगर थोप दिया जाए, जी
नहीं, एक, एक वर्ड है इस पर, ये डेमोक्रेसी की डायनेस्टी, ये डेमोक्रेसी की डायनेस्टी है।
ये डायनेस्टी है। हाँ बिल्कुल, ये डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है, पूरा देश समझता है इस बात को। लेकिन दिक्कत क्या है कि उत्तर प्रदेश के सारे ताने बुने में जो सुधांशु जी कह रहे थे कि एक तरफ का वोट है, थोड़ा इधर से जाति का वोट समेट लो, हमारी सत्ता किसी न किसी तरह बनेगी। जनता इस बात को समझती है, इसीलिए तो अखिलेश यादव जी को लगातार नकारा है उत्तर प्रदेश में, उनको सत्ता नहीं दी उत्तर प्रदेश की जनता ने।
अच्छा ये बताइए कि चलिए नहीं, अखिलेश जी को, अखिलेश जी को तो नकारा आपकी राय के अंदर, लेकिन इस बार उनकी जीत भी हुई, लेकिन नीतीश जी क्यों नहीं गए?
देखिए नीतीश जी, नीतीश, मैं बता दूं, नीतीश जी ने दो घंटे पहले, दो तीन घंटे पहले आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू और उनकी सरकार को बधाई दिया है ट्वीट करके।
अब विपक्ष को एक मौका मिल गया है बोलने का,
उनका कोई व्यक्तिगत कारण होगा, कोई आधिकारिक कारण अभी सामने नहीं आया है। ऐसा होता है कि कई बार नहीं जा पाते।
क्या नाराज है?
अरे नहीं, बिल्कुल नहीं, दो दिन चार दिन पहले शपथ ग्रहण समारोह में वो शामिल थे, उनके साथ पार्टी के महासचिव श्री संजय झा जी भी शामिल थे और हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री राजीव रंजन सिंह जी ने कैबिनेट मंत्री का शपथ लिया और कर्पूरी ठाकुर जी के जो भारत रत्न है उनके सुपुत्र रामनाथ ठाकुर जी ने कृषि राज्य मंत्री के रूप में शपथ लिया।
आनंद दुबे तो कह रहे हैं कि कुछ खेल चल रहा है, पर, पर, पर आनंद दुबे कह रहे हैं कि कुछ है, गड़बड़ है,
अब ये शपथ भी ले, अरे आनंद दुबे जी मीठा मीठा बोलते हैं, गड़बड़ नहीं है, मिठास रखिए अपने जुबां पर। एनडीए बहुत इंटैक्ट है, मजबूती के साथ खड़ा है। और ये जो कह रहे हैं कि नीतीश जी जाते हैं, नीतीश जी का लंबा समय एनडीए में बीता है, वो कंफर्ट है एनडीए के साथ हमेशा।
कुछ टेंशन है तो बोल दीजिए। कोई सत्यप्रकाश मिश्रा कोई टेंशन है तो बोल दीजिए।
अरे कोई टेंशन नहीं है, बाहर है
सुधांशु त्रिवेदी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं में से एक है, हाईकमान तक पहुंचा देंगे।
पार्टी में, पार्टी और गठबंधन में बाहर है और विपक्ष में इसका थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ खुमार है हारने का, तो आप समझिए।
जी जी पक्का हम कंफर्म कर रहे हैं, आपकी बात को, आपकी बात को लॉक कर दिया जाए।
हाँ पक्का, बिल्कुल लॉक करिए, पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, एनडीए गठबंधन में बाहर है और हारने का विपक्ष में थोड़ा बहुत तो खुमार है।
जी ओके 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 आनंद दुबे, कुछ टेंशन नहीं है, आप फ्री में टेंशन करा रहे हैं इनके बीच में।
अमीश भाई ऐसा है कि <laughs> अमीश भाई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
अरे वो ताका झाकी बहुत कर रहे हैं।
अभी सुधांशु भैया कह रहे थे कि दिल्ली में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच में मतभेद है। आज महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हमको 400 पार के नारे का जुमला ले डूबा। अरे भाई, प्रधानमंत्री जी का ये नारा था आपकी बार 400 पार, और आप एक राज्य के मुख्यमंत्री हो, उनके सहारे कुर्सी पाए हो, आप उनकी विचारधारा मानने तैयार नहीं हो। तो मतभेद कहाँ है भाई साहब? ये मतभेद दिख रहा है। और जिस प्रकार महाराष्ट्र में पिछड़ा, अति पिछड़ा, आदिवासी, अल्पसंख्यक, मराठा समाज, ये सबने मिलकर आपको नकारा है, इसीलिए आप इस 18 सीटों तक पहुंच पाए हैं, वरना किसी जमाने में आप 41 सीटें जीतते थे जब आपके साथ असली shivsena रहती थी। लेकिन जब नकली लोगों को लीजिएगा साथ में तो भरपाई तो आपको करना पड़ेगा। और भैया सत्यप्रकाश जी, आपको बता दूं कि नीतीश बाबू जी,
लेकिन आप भी तो उतने नहीं जीत पाए। देखिए नुकसान तो दोनों को हुआ। आनंद दुबे, आप भी तो उतनी नहीं जीत पाए जो आप एनडीए के साथ जीते थे।
अरे अमीश जी, अमीश जी, नई पार्टी, नई पार्टी, मैं बता रहा हूं, नई पार्टी, नया चुनाव चिन्ह, नया नाम लेकर इन 6-8 महीनों में जिस प्रकार हमने तैयारी की, आम जनमानस जाने तक का प्रयास किया, हमें बहुत अच्छी सीट मिली है, हमारा हमारा वोट बैंक भी अच्छा रहा है। तो ये ना कहिए जिस पार्टी के पास ओरिजिनल नाम था, ओरिजिनल चुनाव चिन्ह था, वो तो 7 पे रुक गई, और जिस पार्टी का सब कुछ छीन लिया गया वो 9 तक आई।
ठीक है सुधांशु त्रिवेदी जवाब। सूत्रों के हवाले से बहुत बड़ी खबर आ रही है, वायनाड सीट को छोड़ सकते हैं राहुल गांधी। इस समय की यह बहुत बड़ी खबर है। दो जगहों से सांसद है राहुल गांधी, वायनाड और रायबरेली से, दोनों जगहों से बड़ी जीत मिली राहुल गांधी को, लेकिन अब वायनाड सीट को छोड़ सकते हैं राहुल गांधी। इस समय की यह बहुत बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है, यानी रायबरेली की सीट अपनी परंपरागत पारिवारिक सीट पे बरकरार रहेंगे राहुल गांधी। यह बहुत बड़ी खबर है, यूपी की राजनीति के लिए भी बहुत बड़ी खबर है। सुधांशु त्रिवेदी और फर्स्ट रिएक्शन टू this और आनंद दुबे की बात का जवाब।
देखिए, वैसे ये कांग्रेस का अंदरूनी मामला है, वो कौन सी सीट रखना चाहें, परंतु इसके भी गहरे मायने हैं। अब वायनाड की सीट पर राहुल गांधी को जो सफलता मिली थी कम्युनिस्ट पार्टी के विरोध के बावजूद, वो मुस्लिम लीग के समर्थन पे मिली थी, क्योंकि वहां मुस्लिम लीग और कांग्रेस का गठबंधन है, तो वहां उन्होंने छोड़ा है और अब अगर यूपी को चुना है तो मुझे लगता है एक बार फिर अजीज़ खान साहब से पूछना चाहिए कि ये मामला उनके हर दिल के अजीज़ रहेगा या आपके लिए एक बड़ी चुनौती बन के खड़ा होगा, क्योंकि अब तो वो वहां से, क्योंकि केरल में भी सत्रह सीटें जीती हैं यूडीएफ ने, यानी कांग्रेस।
अरे वो तो अपना निपट लेंगे, लेकिन आप कैसे निपटिएगा eknath shinde जी से? eknath shinde ने जो कहा है, मैं आपको कोट कर देता हूं क्योंकि एग्जैक्टली जो आनंद दुबे कह रहे हैं वो नहीं कहा है। संविधान बदल देंगे, आरक्षण चला जाएगा, ऐसा हो जाएगा, कुछ भी होना कुछ भी नहीं होना था, लेकिन 400 पार वाला आंकड़ा जो था उसकी वजह से लोगों के दिमाग में यह लगा कि आगे चलकर कुछ गड़बड़ होगी। ये eknath shinde को मैं एग्जैक्टली कोट कर रहा हूं, what he said.
देखिए, eknath shinde जी ने जो बात कही है, हाँ, तो एकनाथ शिंदे जी ने जो बात कही उसको बिल्कुल
तो यानी 400 पार का नारा नुकसान कर गया। ये पहली बार आपका एक घटक दल बोल रहा है। kctyagi कह रहे हैं 400 पार की जो हमारी खबर थी उसको लेकर विपक्ष ने संविधान बदलने का नैरेटिव बना दिया, यानी 400 पार का नारा बैकफायर करा।
आ, नहीं नहीं, मैं मैं उसी बिंदु पे आ रहा हूं। देखिए,
ये आपके अलायंस पार्टनर बोल रहे हैं सुधांशु त्रिवेदी, आंसर this.
एकनाथ एकनाथ शिंदे जी ने जो कहा है, उन्होंने ये कहा है कि जो कांग्रेस ने दुष्प्रचार करने में सफलता हासिल की, भ्रम पैदा करने में, और भ्रम पैदा करने के लिए कई बार बहुत सारे माध्यम और अवलंबों का प्रयोग किया जाता है, उसमें उसने एक इस माध्यम का भी प्रयोग कर लिया होगा। उनका सार यह है कि भ्रम पैदा करने, जैसे संविधान कोई समाप्त नहीं कर सकता, आरक्षण कोई नहीं समाप्त कर सकता, परंतु यह भ्रम का वातावरण बनाने में सफल हुए।
नहीं नहीं नहीं
मगर मैं दुबे जी से यह पूछना चाहता हूं, आनंद जी, आपने कहा कि जब आपकी सो कॉल्ड असली shivsena थी, मैं तो दूसरी बात कहूं, जब भाजपा के साथ थे तो कांग्रेस बड़ी पार्टी थी या shivsena?
नहीं।
और आज कांग्रेस बड़ी पार्टी हो गई या shivsena?
पहली बात तो
बताइए मेरे भाई, आप अपने गठबंधन में क्या स्थिति है?
अमीश भाई, पहली बात तो मैं वही बता रहा पहली बात तो
कांग्रेस आपसे बड़ी पार्टी, शरद पवार आपसे बड़े नेता, तो महाविकास अघाड़ी की तीन पार्टियों में आप तीसरे नंबर के हैं महोदय।
अच्छा अच्छा बताता हूं,
जब हमारे साथ थे
हाँ बताता हूं,
आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे,
तो आप महाराष्ट्र में भी आपकी हैसियत सबसे ऊपर मानी जाती थी।
हाँ बताता हूं। अमीश भाई, अमीश भाई, सबसे पहले तो कांग्रेस पार्टी ने दुष्प्रचार नहीं किया कि हम संविधान बदल देंगे। ये आपके अनंत कुमार हेगड़े और लल्लू सिंह जो दोनों सांसद हैं, उन्होंने खुले मंचों से कहा कि हमें 400 पार इसलिए करवा दीजिए क्योंकि हम भारत का संविधान बदलना चाहते हैं। तो ये कांग्रेस के ऊपर आरोप न लगाइए। दूसरी बात, जब हम कांग्रेस पार्टी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़े हैं तो एक सामूहिक लड़ाई लड़े हैं। हमने <coughs> हमने जीत भी सामूहिक जीती है और उसमें एक दो नंबर आगे पीछे चल सकते हैं, एक दो नंबर आगे पीछे चल सकते हैं, लेकिन सबने अच्छी सीटें जीती है।
सांगली में भी, सांगली में तो आपका सांसद बैठे बैठाए उठा के ले गए वो
कहां पर?
सांगली।
अरे भैया, सांगली की सीटें, सांगली की जो सीट निर्दल विशाल पाटिल जीते हैं वो कांग्रेस में ही थे, उन्होंने कांग्रेस को वापस समर्थन दे दिया। लेकिन आप ये तो सोचिए कि जिस पार्टी का सब कुछ कोई चुरा ले वो नौ सीट ले आती है, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है।
कमाल की बात है। ठीक है, लेकिन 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 मुझे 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 kctyagi मुझे kctyagi की बात पर सत्यप्रकाश मिश्रा आपकी क्लैरिफिकेशन भी चाहिए।
इस परिस्थिति में भी क्या नहीं किया बीजेपी ने हमारे साथ? सब कुछ छीनने के बाद अगर हमने डट के उनका सामना किया, ये उनकी हार है।
ये ये kctyagi ने बोला 400 पार की जो हमारी खबर थी उसको लेकर विपक्षी दलों ने उसे संविधान परिवर्तन से जोड़कर चुनाव में उसका दुरुपयोग किया, यानी 400 पार का नारा बैकफायर किया। आप ये लोग आप लोग ये कह रहे
नहीं नहीं, kctyagi के जी का कहने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है। उनका कहना है कि जो 400 पार का नारा दिया गया उसके खिलाफ विपक्ष एक दुष्प्रचार करने में सफल थोड़ा हो गया। केसी और बीच में नरेंद्र मोदी जी का बयान आया चुनाव प्रचार के दौरान कि बाबा साहब भी संविधान आज आ जाएं तो नहीं बदल सकते हैं। विपक्ष इस बात को आरक्षण वाला जो मुद्दा उठाया उसने कि आरक्षण खत्म हो जाएगा, एक अमित शाह जी का वीडियो वायरल कर दिया गया, एआई क्रिएटेड, बहुत फेक वीडियो था।
फिर
विपक्ष निम्नतम स्तर तक गया दुष्प्रचार करने में। विपक्ष ने एक एक बार भी नहीं सोचा कि भारतीय राजनीति की एक मान्यता और मानदंड है, उस मानदंड से नीचे नहीं जाना चाहिए चुनाव में। ऐसा पिछला बीस सौ उन्नीस में भी किया था कि चौकीदार चोर है। तो विपक्ष की गैर जिम्मेदाराना हरकत के कारण और लोकल कई राजनीतिक दिक्कतों के कारण बहुत, जैसे उत्तर प्रदेश में कई तरह की ऐसी बातें हुई कि ये कम्युनिटी उसके साथ नहीं जाएगी, उसके साथ चली जाएगी, तो लोकल पॉलिटिक्स और दुष्प्रचार ने 400 पार के नारे को थोड़ा सा रोका जरूर।
जी जी। अन, आनंद दुबे आनंद दुबे आनंद दुबे, साम दाम दंड भेद, साम दाम दंड भेद तो चलता है, लेकिन युद्ध का भी एक नियम होता है, लेकिन उस युद्ध के नियमों का भी उल्लंघन किया गया।
सारे नियम Bharatiya Janata party और सारे नियम
Point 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 two point point number two point number two, उन युद्ध के नियमों का भी उल्लंघन किया गया। और पॉइंट नंबर टू, क्या आपको लगता है ये जो नैरेटिव बिल्डिंग करी उसका भी पूरा फायदा आपको नहीं मिला? अगर पूरा फायदा मिलता तो सत्ता में आते आप लोग,
सारे
निन्यानवे सीट पे रह गई कांग्रेस, 338 पे लड़ी थी।
सारे नियम प्रधानमंत्री जी और बीजेपी ने तोड़ दिए।
और आगे से ये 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 दाव चल नहीं पाएगा।
जिस प्रकार जिस प्रकार मुसलमान घुसपैठिए, मंगलसूत्र, भैंस, संविधान बदल देंगे, क्या क्या नहीं किया गया।
नहीं नहीं, संविधान बदल देंगे।
प्रधानमंत्री जी के मुंह से इन शब्दों को शोभा नहीं देता। आपके ऊपर विकास की बात करने की बात कही गई थी, आपको कहा गया था नौकरियां कितनी दोगे, महंगाई कैसे कम करोगे, हमारा जो रुपया है वो डॉलर के मुकाबले मजबूत कैसे होगा, पेट्रोल डीजल के दाम कैसे घटेंगे, रसोई गैस कैसे सस्ती होगी, किसान भाई बहनों को एमएसपी कैसे मिलेगी। इन सब विषयों को छोड़कर प्रधानमंत्री जी ने अनर्गल बातों की शुरुआत की, जिसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा।
अच्छा, जिसकी सरकार ने 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाया हो, 4 करोड़ घर बांटा हो, 11 करोड़ शौचालय दिया हो, उज्ज्वला योजना में गैस दिया हो, 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन बांट रही हो, उस सरकार से आप ये सवाल पूछते हुए आपको शर्म नहीं आई?
वो पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं बना पाए और वो वो महा महागठबंधन या महायुति की सरकार बना के किसी न किसी कारण से संकट में है। यह सरकार जितने दिन चल रही है चल रही है, ये पूरे
ये सवाल आप, ये सवाल है नहीं।
ये एक, एक और सवाल है shivsena का, तो एक और भी सवाल है कि कोई भी मुस्लिम मंत्री नहीं है इस सरकार के अंदर।
पांच साल पूर्ण बहुमत से ये सरकार नहीं चलने वाली, ये सबको पता है। बीच बीच में नीतीश बाबू और चंद्रबाबू अपना अपना स्टाइल दिखाएंगे आपको।
सुधांशु त्रिवेदी, अकलियतों का यानी अल्पसंख्यक वर्ग का कोई भी मंत्री नहीं है, मुसलमानों कोई भी, ये एक पूरा नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है, इस पर आपका टेक।
5 मंत्री है,
और संविधान बदलने की रिजीम को राहुल गांधी अभी भी कह रहे हैं कि अभी भी संविधान बदल सकती है, जो नैरेटिव थोड़ा चला कांग्रेस पार्टी का।
आ, मैं बात आ, हम देखिए नैरेटिव पे भी बताता हूँ और नैरेटिव पे भी बताता हूँ और मुसलमानों पे भी बताता हूँ। हमारे shivsena के भाई आनंद जी बैठे हुए हैं, ये महाविकास अघाड़ी ने कितने मुसलमानों को टिकट दिया महाराष्ट्र में? एक भी नहीं, जीरो। आ, हमारे अजीज खान साहब बैठे हैं, 20% के हिसाब से 16 टिकट दिए थे क्या यूपी में? 542 में 20% के हिसाब से 110 मुसलमानों को टिकट दिया था क्या? अब यह नैरेटिव बदल गया है, यही है, कहना कुछ है और हल्ला कुछ मचाना है। यानी अब हकीकत यह है कि मुसलमानों को इस बात का एहसास करा देना है कि देखो हम तुमको टिकट तो नहीं देंगे, मगर अब तुम हमारे पीछे रहो।
एक पॉइंट और है इसमें।
सवाल हम भाजपा से पूछेंगे कि ठीक, हम तो बिल्कुल कहते हैं हम उन सभी लोगों को टिकट देते हैं जो तीन कारणों पे, एक जो हमारे साथ हो, हमारे कार्यकर्ता हो, हमारा संगठन का अनुभव और विनेबिलिटी, तो हमारे साथ जितना जुड़ते जाएंगे हम उतना टिकट देंगे। पर आपके पीछे तो वो वो लोग बिल्कुल झंडा उठा के खड़े थे और उसके बाद एक भी टिकट नहीं दिया। और सवाल हमसे, खैर अब नैरेटिव पे बात करता हूं अमीश जी, नैरेटिव का विषय बहुत गंभीर है। ये भारत का चुनाव ऐसा पहला चुनाव था जब सीमा पार बैठे किसी बड़े व्यक्ति ने कहा हो कि मैंने एक बिलियन डॉलर रखे हैं मोदी जी की सरकार को हटाने के लिए, जॉर्ज सोरस। यह नैरेटिव सिर्फ इतना नहीं है, सोचने की बात है कि भारत की प्रेस रैंकिंग का जो जारी होता है वो चुनाव के दौरान जारी होता है। यह सोचने की बात है कि कोविड वैक्सीन जो नौ देशों ने मिलकर बनाई थी उसके बारे में रिपोर्ट भारत के चुनाव के दौरान आती है। और यह भारत का चुनाव भारत के इतिहास का पहला चुनाव था जब किसी दुनिया के दूसरे देश ने, मैं विदेश में छपी कोई अखबार के न्यूज की बात नहीं कर रहा हूं, रूस ने के विदेश विभाग ने बाकायदा बयान दिया कि भारत के चुनावों को प्रभावित करने का प्रयास किया जा रहा है। ये चार तथ्य ये बताने के लिए पर्याप्त हैं। और ये पहला चुनाव था जब हमारे किसी नेता ने विदेश के अखबार में आर्टिकल लिखा। शशि थरूर ने बांग्लादेश के अखबार डेली स्टार में आर्टिकल लिखा, क्या मोदी हैज टू गो। यह पहला चुनाव था जब पाकिस्तान के पूर्व मंत्री फवाद चौधरी ने, पाकिस्तान के किसी मिनिस्टर रैंक के व्यक्ति ने ओपनली बयान दिया हो कि बीजेपी की सरकार हटनी चाहिए, मोदी जाना चाहिए, इसके बाद जो चाहे वो कर लें। तो मैं करोड़ों, चुनाव समाप्त हो गया, मैं करोड़ों प्रबुद्ध दर्शकों से कहता हूं विचार करिए कि नैरेटिव का माया जाल क्या सिर्फ इतना था जितना आपको दिख रहा है, या टिप ऑफ the iceberg की तरह इससे कहीं भीषण थी इसकी जड़ें जितनी आपको नहीं दिख रही।
जी जी सुधांशु,
मैं आरोप नहीं लगा रहा हूं, मैं सिर्फ एक फूड फॉर थॉट दे रहा हूं।
ओके। अजीज खान, अजीज खान,
नहीं नहीं, किसको गुमराह कर रहे हैं?
देखिए अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, ये अभी भी सुधांशु जी नैरेटिव सेट कर रहे हैं, अभी भी इस debate में भी ये ये एडमिट नहीं कर रहे हैं कि जनता ने इनके नफरत की राजनीति को नकार दिया।
पर ये सब फैक्ट्स हैं। अगर इनमें नहीं, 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 ये सब फैक्ट्स पे आधारित बातें हैं। अगर इसमें कुछ फैक्चुअल नहीं है तो आप इसको, आप, आप, आप इसको जरूर अपने फैक्ट्स को कोट करिए।
सर, सर, अरे सर सुनिए ना सर, सर,
ये सब कुछ फैक्चुअल है जो बोला गया, ये सब चीजें हुई है लाइन से,
सर, सर, मैं आ, मैं, मैं, मैं सर आ रहा हूं, मैं, मैं सर उसी मुद्दे, सर, अरे मेरी बात तो सुनिए।
जॉर्ज सोरोस से लेकर जॉर्ज सोरोस से लेकर फवाद चौधरी तक।
मैं अमीश भाई वही कह रहा हूं, अब मुझे बोलने दें। मैं वही कह रहा हूं कि अभी भी इनको अंदाजा यह नहीं है कि इस देश का चुनाव किस आधार पर हुआ है, जनता क्या चाह रही है और क्या चाह रही थी, किस आधार पर चुनाव हुआ, ये शायद अभी भी बीजेपी नहीं समझ पाई। जनता चाह रही है महंगाई खत्म हो, जनता चाह रही है जो उन्होंने वायदे किए थे वो वायदे ये पूरा करते, लेकिन ये पूरा नहीं किए। इन्होंने कहा साहब रोजगार हम देंगे, दो करोड़ रोजगार हर साल देंगे। साहब रोजगार की क्या स्थिति रही आप देखिए कि जब रोजगार देने की बात आई तो पेपर लीक हो गया। साठ लाख रोजगार है, साठ लाख ऐसा स्टूडेंट है जिसने एग्जाम दिया और चौराहों पर घूमता रहा, उस पर पूछा नहीं गया।
ठीक है,
अभी भी नीट, अभी देखिए एक बात सर, आप बड़ा अहम बात बता रहा हूं सर, नीट का एग्जाम हुआ, चौबीस लाख बच्चे ने एग्जाम दिया है नीट का। आप देखिए कोई सुध लेने वाला नहीं उस बच्चे का। आप देखिए जिस तरह पेपर लीक हुआ, उस पर किस तरह धांधली हुई, एनटीए ने किस किस तरीके से किस तरीके से धांधली किया, क्या क्या नहीं हुआ।
लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। माननीय प्रधानमंत्री महोदय को इस पर बयान देना चाहिए, सामने आकर के बात रखनी चाहिए। 24 लाख बच्चों का मामला है, गार्जियन किस तरह परेशान है, लोग सो नहीं पा रहे हैं, रातों में नींद खराब है, लेकिन लेकिन सच यह है कि कोई बयान तक नहीं दे रहा है।
नहीं, बहुत बड़ा मामला है नीट का जो आपने मामला उठाया, इसको कल मैंने भी उठाया था, बहुत बड़ा मामला है, स्टूडेंट्स का मामला है, बहुत बड़ा मामला है। सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, लेकिन लेकिन फिर मैं नैरेटिव पर आता हूं, वो कहते हैं कि हम तो बेरोजगारी की बात कर रहे थे, महंगाई की बात कर रहे थे, बीजेपी इन, इन सब मुद्दों की बात कर रही है। सुधांशु त्रिवेदी
हाँ, तो मैं चुनाव के दौरान तो हम सारी बातें बता चुके हैं, मगर मैं सिर्फ एक नैरेटिव बता देता हूं। कांग्रेस ने गला फाड़ फाड़ के कई बार कहा कि 30 लाख केंद्र सरकार की नौकरियां हैं जिसको भरे नहीं जा रहे हैं। कोई जाके दर्शकों में चेक कर ले कि 2014 में जब इनकी सरकार गई, कुल कर्मचारी कितने थे केंद्र सरकार के? 47 लाख। यानी महोदय 67 साल के बाद 47 लाख थे और आप कह रहे हैं 5 साल में आप 30 लाख और कर देंगे।
जी जी
ये कौन सा तर्क था भाई? यही इसी को कहते हैं भ्रम फैलाना। और आरजेडी ने अपने घोषणा पत्र में कहा हम 1 करोड़ नौकरी देंगे। 12 करोड़ कुल बिहार की आबादी है और नौकरी दे देंगे 1 करोड़।
नहीं
यह होता है भ्रम फैलाना। और मैं अंत में कह देना चाहता हूं, इन्होंने खूब भ्रम फैलाया, जो लखनऊ से लेकर कर्नाटक तक नजर आया कि बेचारी आ, आ, कम शिक्षित महिलाओं को यह भ्रम दे दिया, जैसे पोंजी स्कीम वाले देते हैं, देखो ये पर्चा है और फला तारीख को देने के बाद आ देना, वहां तुम्हारे अकाउंट में खटाखट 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 साढ़े आठ हजार रुपए आ जाएंगे। तो अब तो चुनाव समाप्त हो गया, चुनाव आचार संहिता समाप्त हो गई, जहां आपकी सरकार है वहां दीजिए खटाखट खटाखट, पंजाब में, बंगाल में, तेलंगाना में, कर्नाटक में, दिल्ली में दीजिए ना, तमिलनाडु में साढ़े आठ हजार रुपए खटाखट खटाखट खटाखट।
तो आनंद दुबे, ये खटाखट साढ़े आठ हजार रुपए कब तक आएंगे?
चलिए, आप कहेंगे केंद्र सरकार नहीं राज्य है तो साढ़े छह हजार ही दे दीजिए।
आनंद दुबे, आनंद दुबे, ये खटाखट साढ़े आठ हजार रुपए कब तक आएंगे
नहीं नहीं, अभी एक पूरी बात कह लूं, पूरी बात।
सबसे पहले तो
और एक करोड़ नौकरियां बिहार में कैसे दी जाएंगी?
सबसे पहले तो बताता हूं बताता हूं। सबसे पहले तो सुधांशु भाई ने कहा कि पाकिस्तान के लोग चाहते थे कि महाविकास आघाड़ी या इंडिया गठबंधन की सरकार बने। अरे भाई, चुनाव हो रहे हैं भारत में, लोकतंत्र का उत्सव मनाया जा रहा है भारत में। कल नॉर्थ कोरिया में बैठा किम जोंग अगर ये कहे कि मैं चाहता हूं आनंद दुबे सांसद बने, अरे भाई आनंद दुबे कभी किम जोंग को मिले नहीं, नॉर्थ कोरिया कभी गए नहीं, हमारा कोई लेना देना नहीं, वो वहां बैठ के क्या चाहता है, इससे हमारे देश में क्या लेना देना है?
नहीं, सही कहा आनंद दुबे, बिल्कुल सही कहा आपने, आपने बिल्कुल सही कहा आनंद दुबे।
हमारे देश के लोग क्या चाहते हैं, जो वोटर है वो चाहते हैं।
किम जोंग से कोई लेना देना नहीं है, नॉर्थ कोरिया से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन पाकिस्तान से तो लेना और देना दोनों है भाई।
बिल्कुल सही, कमाल है। तो मत फैलाओ अफवाह, मत फैलाओ अफवाह।
पाकिस्तान से तो लेना और देना दोनों है।
अरे भाई पाकिस्तान से हमारा क्या लेना देना है?
पाकिस्तान हम ही से निकला है, पाकिस्तान हम ही से निकला है, और
पाकिस्तान पाकिस्तान के
नहीं नहीं, रुकिए रुकिए रुकिए,
पाकि और पाकिस्तान पाकिस्तान का इतिहास जो है वो भारत के साथ जुड़ा है।
आतंकवादियों को उनके घर में घुस के मारो, हम आपका साथ देंगे। पाकिस्तान की जो गलत नीतियां हैं उसका विरोध करो, पूरा विपक्ष आपके साथ खड़ा रहेगा।
एक
लेकिन बार बार पाकिस्तान, मुसलमान, घुसपैठिए, अरे बंद करो ये नफरत की गंदी राजनीति। लोग ऊब गए हैं, इसीलिए आपको 240 पर रोक दिया है।
वाह, shivsena का तो कमाल का करेक्टर चेंज हुआ है।
और कांग्रेस ने कहा था कि खटाखट खटाखट हम देंगे जब हम सत्ता में आएंगे, हम सत्ता में नहीं आए तो कहां से देंगे?
वाह, अरे गजब है।
फाइनेंस मिनिस्टर हमारे पास है क्या? हमारे पास होता तो जरूर देते।
अरे तो राज्य में तो आप लोगों की सरकार है भाई,
नियति चाहती है,
अरे चलिए
राज्य में तो आप लोगों की सरकार है।
बिल्कुल देंगे।
एक लाख नहीं पचास हजार ही दे दीजिए जिन राज्यों में आपकी सरकार है।
राज्यों में जहां जहां सरकार है वहां प्लानिंग करेंगे, वहां प्लानिंग करेंगे। अगर जीएसटी का सारा पैसा केंद्र के लिए लेके चले जाओगे तो राज्यों में भी क्या
ओके, सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी का जवाब है, सुधांशु त्रिवेदी का जवाब है।
हाँ,
देंगे?
और एक करोड़ नौकरियों पे मैं
हमारे हाथ में कुछ तो चाहिए।
पैदा आनंद जी, आनंद जी, आनंद जी, आपने
सत्यप्रकाश मिश्रा आपका वन वर्ड जरूर सुनना चाहता हूं। ओके सुधांशु,
नौकरियां कहां से दें?
मतलब आप debate में कहीं आप दूसरी तरफ खोए हुए थे।
सारी नौकरी तो गुजरात लेके चले गए।
आनंद जी, ये debate में आप कहीं खोए हुए थे या आपको तथ्य नहीं पता था, आप क्या बोल गए? आपने बिल्कुल सही कहा, चुनाव, मैंने कहा चुनाव भारत में हो रहे थे, बांग्लादेश के अखबार में शशि थरूर क्यों आर्टिकल लिख रहे थे भाई?
क्या बोला?
यही तो मैंने कहा ना, चुनाव भारत में हो रहे थे, बांग्लादेश के अखबार डेली स्टार में शशि थरूर आर्टिकल लिखते हैं और उसका शीर्षक क्या है?
फिर ले आए, फिर ले आए बांग्लादेश।
Modi has to go, Modi has to go. हमने नहीं किया, ये तो उन्होंने किया। अब दूसरी बात, आपने कहा कि नॉर्थ कोरिया से किम जोंग उनसे मिले नहीं, यही तो बात है, वाकई नहीं मिले, मगर पाकिस्तान जाके मणिशंकर अय्यर भी मिले और सलमान खुर्शीद भी मिले, और मिलके क्या बोले?
और मोदी साहब बिरयानी खाए, नरेंद्र मोदी जी बिरयानी खाए जाकर
मोदी को हटाना है, मोदी को हटाने में आपकी मदद कर।
क्या दुबे
तो भाई ये तो सुनिए
लाहौर में,
जी,
ना, आप जो
ये भी तो बोल दीजिए
थोड़ा मानदंड
बोल रहे थे, अरे
साथ में।
रखिए।
भाई अब बीच में मत बोलिए साहब। और आपने जो कितना बोला जनाब, आपने कहा पाकिस्तान घुसपैठिया और हिंदू मुसलमान नफरत की राजनीति बंद करो, क्या आनंद दिया है आपने। परम श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे जी की आत्मा जहां पे होगी उसको कितना कष्ट हुआ होगा कि ये shivsena, ये असली shivsena होने के दावा करती जिसने मुंबई में पाकिस्तान के साथ मैच नहीं होने दिया और उन्होंने पिच खोद के उसमें तेल भर दिया था कि पाकिस्तान से मैच नहीं होगा।
अभी भी नहीं होने देंगे, अभी भी चाहते हैं, आप करवाते हैं ये मैच, आप करवा रहे हैं, आपको तत्काल प्रभाव से मैच बंद कर देना चाहिए, तुरंत टीम को वापस बुला लेना चाहिए,
जिन्होंने आ अब आया पाकिस्तान, अब देखो पलट गए। दो मिनट पहले महोदय कुछ और थे
लेकिन पल में
तुरंत वापस
और दो मिनट पहले
तोला,
बुला लेना चाहिए,
पलट गए।
मुझे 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 ये सुनकर
अब सुनिए तो साहब, अरे भाई अब क्या
तुरंत।
सत्यप्रकाश मिश्रा आप hindi के ज्ञाता है, पल में तोला पल में माशा, यही कहा जाता है ना, पल में तोला पल में माशा, यही कहा जाता है।
भाई बीच में बोलने लगे, आपके बीच में मैं नहीं बोल रहा था, मैं तो सिर्फ फैक्ट रख रहा हूं जनाब, मैं तो सिर्फ फैक्ट रख रहा हूं।
लेकिन कैसे, मतलब आप देखिए इस debate के अंदर कई रंग हमें देखने को मिले, लेकिन एक करोड़ नौकरी का रंग कैसे आएगा?
अरे सुनिए तो मेरे भाई,
देखिए ये जो एक करोड़ के नौकरी का रंग उनके ऊपर, झूठ बोलने की फेहरिस्त थोड़ी और बढ़ गई थी उनकी और वो बढ़ती रहेगी, झूठ बोलने में काबिल हैं।
वन वर्ड फॉर दिस.
मैं एक पॉइंट याद दिलाना चाहता हूं कि अल्पसंख्यक समाज के पांच व्यक्ति को केंद्र सरकार में मंत्री बनाया गया।
अच्छा,
रुक जाइए, लेकिन एक सवाल है, तेलंगाना में एक सरकार है, कांग्रेस पार्टी की सरकार है, बारह प्रतिशत मुस्लिम समुदाय वहां का हिस्सा है।
Aar paar में इस समय की बहुत बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है, जिस मुद्दे को हमने कल भी उठाया था वो इस समय हमारे सामने है। नीट यूजी मामले में सुप्रीम कोर्ट कल सुनवाई करेगा, बहुत बड़ी खबर है। एनटीए के फैसले को दी गई है बड़ी चुनौती, इस समय की बहुत बड़ी खबर है। ग्रेस मार्क्स दिए जाने के मामले को चुनौती दी गई है। एडमिशन पर तत्काल रोक लगाने की मांग को भी इस पिटीशन में रखी गई है। परीक्षा की जो प्रक्रिया है उसकी जांच भी की जाए, यह भी कहा गया है। न्यू नीट यूजी मामले में सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा, यह बहुत बड़ी खबर है। नैरेटिव बिल्डिंग की हम बात कर रहे थे, पॉइंट यह है कि इस देश के अंदर इस देश के अंदर ऑल आईज ऑन राफा पर कितने लोग ट्वीट करते हैं, लेकिन all eyes on Vaishno Devi में 40 लोगों की निर्मम हत्या कर दी जाती है, कि, किसी के कान तक जू नहीं रेंगती। पॉइंट ये है सत्यप्रकाश मिश्रा, नैरेटिव बिल्डिंग ये है, जिसको मतलब पता ही नहीं है राफा राफा है कहां पर, वो लोग तक ट्वीट कर रहे हैं। और इस मैं जानता हूं कई लोगों को तो मैं पर्सनली जानता हूं जिन्हें राफा का आर नहीं पता, लेकिन वो राफा के बारे में ट्वीट कर रहे हैं। और मां वैष्णो देवी को सब लोग जानते हैं, एक राय नहीं लिखी गई इन लोगों से।
देश में जो भी देश में मानवाधिकार को लेकर के ये दोहरा व्यवहार ठीक नहीं है। आप बिल्कुल राफा पे ट्वीट कीजिए, जहां भी मानव पर कोई संकट है करिए, लेकिन वैष्णो देवी में हुआ तो बचिए। 40 मजदूर मर गए कुवैत में, उस पर कुछ नहीं।
छोटा बच्चा मर गया सर।
आप समझिए, ये दोहरा जो मानदंड है ये हमें कटघरे में खड़ा करता है कि या तो फिर आप राफा पे भी ईमानदार नहीं है और इस पर तो साफ दिख रहा है कि वैष्णो देवी में एक छोटा सा बच्चा मर गया, 40 लोग, व्हाट इज दिस? इसका साफ मतलब ये भी हो सकता है कि जो लोग ये ट्वीट कर रहे हैं,
और इस दे, इस इस देश की एक एक पीढ़ी तो सिर्फ ट्रेंड फॉलो करती है, सब लोग ट्वीट इंस्टाग्राम पे लगा रहे हैं ऑल आइज ऑन राफा, हम भी लगा देते हैं।
हाँ ये एक नया चीज है,
ये ये मतलब थोड़ा तो पढ़ लिख कर हम इसको अगर काम को करेंगे तो बेहतर होगा। सुधांशु त्रिवेदी, नैरेटिव में क्यों पिछड़ जाता है भारत?
देखिए, नैरेटिव नैरेटिव उसका कारण है कि हमारे यहाँ नैरेटिव भारत की आंतरिक सुरक्षा, भारत की राष्ट्रीयता की मजबूती के आधार पर नहीं होता, उसकी कीमत पे की जाने वाली राजनीति पर भी होता है। मैं उदाहरण देना चाहता हूं, इजराइल हमास में युद्ध हुआ, कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने फिलिस्तीन को लेकर प्रस्ताव पारित कर दिया, प्रियंका गांधी ने ट्वीट किया और sonia gandhi जी ने अखबार में आर्टिकल लिखा।
बिल्कुल सही।
मैं पूछना चाहता हूं, अगर आप अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्लिक्ट पे लिख रहे हैं तो यही कुवैत और इराक का प्रॉब्लम था, आपने लिखा कभी कांग्रेस वर्किंग कमेटी कोई प्रस्ताव याद है?
Point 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 point.
ये चाइना और इसके ऊपर है या रशिया?
जी जी, समय समय इतना ही है, समय इतना ही है। अजीज खान 10 सेकंड, अजीज खान 10 सेकंड, 10 सेकंड।
देखिए अमीश भाई, ये तमाम तरीके की बातें करते हैं। हकीकत ये है कि आज बीजेपी अपने नैरेटिव के मामले में लगातार घिर गई है और खुद घिर गई है और ये पूरे ये बेनकाब हो गई है। ये नैरेटिव की बात करते हैं, इनसे बड़ा नैरेटिव सेट करने वाला।
बेनकाब हो गई है बीजेपी, आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन अब बात है बेनकाब करने की। कुछ और चेहरों को, सत्य और तथ्य को हम सामने लेकर आए हैं। महाप्रभु जगन्नाथ की धरती पर आज से नई सियासी शुरुआत हो गई है। ओडिशा में 24 साल बाद नवीन पटनायक के युग का अंत हुआ है और वहां आज पहली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने शपथ ली है। यानी शपथ ली, यानी ओडिशा में बीजेपी ने अपने दमखम पर सरकार बना ली है। 2024 के चुनाव में बीजेपी की कुछ सीटें जरूर घटी, लेकिन चुनाव के नतीजों में भविष्य का एक बहुत बड़ा संदेश छिपा है और वो संदेश ये है कि अब भारतीय जनता पार्टी की दस्तक पूरे देश में हो चुकी है। तथ्यों के आधार पर मैं आपको इस अटल सत्य की जानकारी देता हूं। सबसे पहले पूर्वोत्तर के राज्यों की बात कर लेते हैं। नॉर्थ ईस्ट के सात राज्यों में कुल 25 लोकसभा सीटें हैं, इसमें बीजेपी ने 13 सीटें जीती हैं। इसके अलावा उत्तराखंड, हिमाचल, दिल्ली, मध्य प्रदेश में बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया है, जबकि गुजरात में 26 में से 25, छत्तीसगढ़ में से 11 में से 10 सीटें बीजेपी ने जीती है। इसके अलावा राजस्थान में 14, तेलंगाना में 8, कर्नाटक में 17 बीजेपी के खाते में गई है। बीजेपी ने बिहार, झारखंड, बंगाल, महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात में हर जगह सीटें जीती हैं, लेकिन उनकी सबसे अहम कहानी दक्षिण के राज्यों में लिखी गई है व्यूअर्स, क्योंकि बीजेपी ने पहली बार केरल में खाता खोला। केरल में बीजेपी को इस बार 17% वोट मिले, यानी 2019 के मुकाबले 3% इस वोट बैंक में इजाफा हुआ है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में बीजेपी ने खाता खोलते हुए 3 सीटों पर जीत दर्ज करी। दक्षिण का तीसरा अहम राज्य तमिलनाडु, हालांकि वहां बीजेपी ने एक भी सीट नहीं जीती, लेकिन वोट शेयर 11.24% रहा। 2019 में यह केवल 3.6% था, यानी 3.6%। खास बात यह है कि तमिलनाडु में बीजेपी को कांग्रेस से ज्यादा वोट मिले हैं, यानी एक वक्त hindi पट्टी की पार्टी समझे वाली, समझे जाने वाली भारतीय जनता पार्टी अब पूरे भारतवर्ष में दस्तक दे चुकी है। कश्मीर से लेकर केरल तक और महाराष्ट्र से लेकर असम तक, यानी अटक से कटक तक अब बीजेपी करीब करीब हर राज्य में है। इसके उलट कांग्रेस का स्कोर दिल्ली में जीरो, त्रिपुरा में जीरो, अरुणाचल, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश में भी जीरो है, शून्य है। सोचने वाली बात यह है कि हिमाचल प्रदेश, जहां हिमाचल कांग्रेस की सरकार है, वहां भी कांग्रेस को शून्य ही मिला है। इसके अलावा कर्नाटक में सरकार होने के बावजूद कांग्रेस 28 में से केवल 9 सीटें जीत पाई है, तेलंगाना में से 17 में से 8 सीट जीत पाई है। देश के करीब 9 राज्यों में कांग्रेस खाता भी नहीं खोल पाई है। इसके बावजूद कांग्रेस का पार्टी मोड जारी है। इसकी वजह शायद यह होगी कि इस बार राहुल गांधी वायनाड और रायबरेली दोनों सीटों से चुनाव आसानी से जीत गए। इसकी वजह यह भी हो सकती है कि विपक्षी गठबंधन ने बीजेपी को अयोध्या में हरा दिया, लेकिन सत्य तो यह है कि बीजेपी अब पैन इंडिया पार्टी है, जश्न कितना भी मना लो।